Hello everyone, good news है आप लोगों के लिए। जो बच्चे अभी आगे चल के IT या कंप्यूटर साइंस की एग्जाम देना चाहते हैं, बहुत रिक्वेस्ट कर रहे थे कि यार सर हमारे लिए भी कुछ लाओ, इंग्लिश हो गया, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स हो गया, हमको बायो नहीं है, हमको IT है, कंप्यूटर साइंस है, बाइफोकल वाले हम लोग। यस, तो आपके लिए भी एक महा रिवीजन लेकर आ रहे हैं आपके सब्जेक्ट का। तो जो IT के बच्चे उनकी एग्जाम तो यार लगभग इकतीस इकतीस या एक अप्रैल को है। अभी जो सामने तेईस मार्च के आसपास जो एग्जाम है कंप्यूटर साइंस की एग्जाम है, तो जो कंप्यूटर साइंस के बच्चे हैं ट्वेल्थ के, एचएससी बोर्ड के, उन बच्चों के लिए यस मैं लेकर आ गया हूं क्या कि भाई महा रिवीजन फॉर कंप्यूटर साइंस। अब ये कैसे होगा, कहाँ होगा, उसकी जानकारी देता हूं। सबसे पहला जो आपका चैप्टर नंबर वन है ऑपरेटिंग सिस्टम, ओके, इस चैप्टर से आपके रिवीजन की शुरुआत होगी कंप्यूटर साइंस वाले बच्चों की। ओके, सिखाने वाले हमारे राहुल सर हैं, ओके, प्रोफेशनल इंजीनियर हैं, ओके, तो इंटरनेशनल लेवल पे काम करते हैं, कोडिंग करते हैं, और आप लोगों को ये सारी चीज़ें जो है शॉर्ट टाइम में अच्छे से सिखा के रिवाइज कराने वाले हैं, और वो भी लाइव चलने वाला है। तो अब आप कैसे पा सकते हैं, तो ये कल से रिवीजन स्टार्ट हो रहा है। अब कहाँ हो रहा है, हमारे चैनल पर आएगा? नहीं यार, हमारे चैनल पे ये रिवीजन नहीं आएगा। सर का जो चैनल है उसका नाम है कोड का डोज, कोड का डोज। ये जो हमारा वीडियो है, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको जो कोड का डोज जो यूट्यूब चैनल है उसका लिंक मिलेगा। साथ में ये जो लाइव लेक्चर होने वाला है, इस लाइव लेक्चर की लिंक मिलने वाली है। ये लाइव लेक्चर कल से शुरू हो रहा है। कल रात को आठ बजे पहला लेक्चर रखा गया है। आप अपना टाइम जो है सेट कर लो। कंप्यूटर साइंस वाले बच्चे, रात को आठ बजे आपको लाइव लेक्चर मिलने वाला है कंप्यूटर साइंस का। और इस चैनल पर जाने के बाद आप सर से कनेक्ट हो जाइए। सर जो है पूरा शेड्यूल आपको आगे का देंगे कि कैसे कैसे कंप्यूटर साइंस के जो भी सिलेबस है। इन्होंने अभी आज एक वीडियो भी डाला है कोड का डोज चैनल पर, आप इस चैनल पर जाते हैं तो जो रिड्यूस सिलेबस क्या है या कितना पढ़ना है, क्या पढ़ना है, स्ट्रेटेजी वाला वीडियो। तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इस लाइव लेक्चर का लिंक है जो कल स्टार्ट होगा लाइव लेक्चर, और वहां से फिर आप इस चैनल से जुड़े रहना, राहुल सर से जुड़े रहना, और ये पूरा आपका सिलेबस रिवाइज करवाने वाले हैं कम टाइम में पूरा कंटेंट। और जैसे ही आपका सीएस हो जाता है, फिर हम IT वाले बच्चे जो eleven twelfth commerce science arts के बच्चे जो IT लेके रखे हैं, उनका तीस इकतीस मार्च एक अप्रैल तक एग्जाम है, फिर एक हफ्ते उनको रिवाइज कराएंगे सर के चैनल के जरिए कोड का डोज। तो यार टेंशन किस बात की है, पढ़ाई चालू कर दो। अब भी जाओ डिस्क्रिप्शन में सर के चैनल पे जाओ और वहां जाके जो सिलेबस से रिलेटेड वीडियो वो देख लो, और कल से जो है ये रिवीजन स्टार्ट कर दो। ठीक है, मिलते हैं कोड का डोज चैनल पर कंप्यूटर साइंस के रिवीजन के साथ, और आगे चल के IT का भी रिवीजन आएगा। So bye everyone, take care.